Good morning students. Today we will do English grammar. आज मैं आपको इंग्लिश ग्रामर का singular and plural number and gender करेंगे। सबसे पहले मैं आपको नंबर रीड करवाती हूँ। आपने ये काम अपनी ग्रामर की नोटबुक में करना है। Singular and plural. Singular means single नाम होएगा, सिंगल थिंग का नेम। प्लूरल में एक से ज़्यादा चीज़ों के नेम। ओके बच्चों, सिंगल मीन्स होता है एक चीज़, प्लूरल मीन्स मैनी। इसमें हम एक ही चीज़ का नाम बताएंगे, सिंगल चीज़ का नाम। प्लूरल में एक से ज़्यादा चीज़ों का मीन्स मैनी चीज़ों का नेम, इसको बोलते हैं प्लूरल। जैसे बॉय, एक बॉय का नाम, एक बॉय को हम बॉय बोलेंगे, एक से ज़्यादा लड़के हों तो हम बॉयज़ बोलेंगे। Boy boys, table tables, toy toys, dog dogs, bench benches. अब बाकी जैसे हम सिंपल नेम है तो हम पीछे ऐसे लगाते हैं प्लूरल बनाने के टाइम। जब पीछे कुछ ऐसे नेम जो होते हैं जिनके पीछे लास्ट में C H, O, S H, X, double S, ये आपको लर्न करना पड़ेगा कि जिन नेम्स के लास्ट में सी एच आता है, ओ आता हो, एस एच आता हो, एक्स आता हो, जहाँ डबल एस आता हो, तो उनके जब हम प्लूरल बनाते हैं तो पीछे ई एस आएगा, सिंगल एस नहीं आएगा, उनके पीछे ई एस आएगा। इन ई एस उनके पीछे आएगा जिनके पीछे लास्ट में सी एच आता है तो उसके साथ हम ई एस लगाएंगे। ओ आता है लास्ट में, जैसे पोटैटो, टोमेटो, जिनके पीछे ओ आता है तो उनके पीछे हम लास्ट में ई एस लगाएंगे प्लूरल बनाते टाइम। ओके बच्चों, जैसे बेंच, बेंचेस, पोटैटो, पोटैटोज, इनके पीछे ई एस आएगा। डिश, डिशेस, फॉक्स, पीछे एक्स आए तो भी आप ई एस लगाओ। फॉक्स हो गया, बॉक्स हो गया, तो जिसके पीछे एक्स आता है उनके लास्ट में ई एस आएगा। फॉक्स से foxes, dress dresses, baby babies. अब देखते हैं हम जिसके लास्ट में वाई आता है तो हम वाई कट के जब हम प्लूरल बनाते हैं तो प्लूरल में वाई के जगह पे हम आई लगा देंगे और पीछे ई एस लगा देंगे तो बन जाएगा बेबीज़। ये एक बच्चे को बेबी बोलते हैं, एक से ज़्यादा बच्चों को बेबीज़ बोलते हैं। तब हम जब हम प्लूरल नेम लिखेंगे तो हम वाई कट के आई लगा देंगे, साथ में ई एस। ऐसी कॉपी, एक कॉपी के लिए कॉपी, एक से ज़्यादा के लिए कॉपीज़। तो हम जिन जिनके लास्ट में वाई आता है तो प्लूरल बनाते टाइम हम वाई की जगह पे आई लगा देंगे, साथ में ई एस, कॉपीज़। ऐसी पप्पी, पपीज़, वाई कट के उसकी जगह पे आई, साथ में ई एस।
नेक्स्ट हम करते हैं gender. Masculine, feminine. Masculine means male के नेम जो आदमी लोग होते हैं, फेमिनिन होता है फीमेल्स के नेम, लेडीज़ के name. Boy, girl, father, mother, brother, sister, man, women, son, daughter, uncle, aunt, husband, wife, grandfather, grandfather means दादाजी, ग्रैंड मदर दादी जी, king, queen, cock, hen, cow, bull, hero, heroine. ये ट्वेल्व ही नंबर करने हैं आपने, ट्वेल्व ही Gender करने हैं और साथ में इसको लर्न करना है। तो आपके जून के फर्स्ट वीक एग्ज़ाम हो सकते हैं, इसलिए आपने अच्छे से अपनी तैयारी रखनी है। जो जो सिलेबस आपको करवा रखा है उसमें से आपको पेपर आएगा, तो आपने साथ साथ कॉपी भी कंप्लीट करनी है और लर्न भी करना है। Thanks.